उत्रभार समय देशबर के इन राजियों में वारिस के आशार हैं मौसों इंभाग के मुताबिक ताजा पस्तमिक्षोब सिग्रही आने वाला है और बारिस और ब्रभपारी के भी आशार हैं 18 फरभरी की साम को पस्तमि हिमालीक छेतर पर एक और मजबूत ताजा पस्तमिक्षोब आने की उमीद है और ये है पस्तमिक्षोब 22 फरभरी तेक पहाडी राज्यो को परभावीत करता रहेगा जमू और कस्मीर में सबसे ज्यादा गतिवीदिया होंगी कि बाद हिमाचल परदेश और उत्राखन में भी गतिवीदिया होने की संभावना है पस्तमिक्षोब जो की हलका है और ज्यादा तर जमू कस्मेर और लद्दा के उचाई वाले इलाकों को ही परभावीत कर रहा है नेचे और मदे वाले इलाकों में आस्मान में बादल चाये हुए हैं 18 फरवरी को जो पस्तमिक्षोब पहुँचेगा वो मजबूत होगा इन दो दिनों के दोरान सिरिनगर, मनाली, सिमला जैसे नेचली पहाडी लाकों में बारिस और ग्रज के साथ वचारे भी देखने को मिल सकती है पस्तमिक्षोब के परवाव से पंजाब और राजस्तान राजे के कुछ हिस्सों पर एक प्रेरी चक्रवातियाओं का अक्षेतर बनेगा जिससे की उतरबाट के मेदानी इलाकों में हावा का पैटरन एक बार बदल जाएगा इसलिए इन भागों में मौसम की स्तती में बदलाव भी आने की उमीद है पंजाब और हर्याना के तलहटी और आसपास की इलाकों में हलकी बारिस की उमीद भी की जा सकती है जम्मू, कठवा, पठानकोर्ट, कुर्दासपूर, रोपर, चंदिगर्ड, रिसी केस और देहरा दूर में बीस और इकिस फरवरी की साम को आसमान में बादल चाहे रहेंगे इसके साथ ही हलकी बारिस भी हो सकती है हवा की पेटन में बदलाव से मैदानी लाकों में न्यूंतम ताफमान में बडोतरी दर्ज की जा सकती है पहडी लाकों, गिलगीती, बालिस्तान, मुझप्राबाद और जमकस्मेर के कुछ हिसों में हलकी बारिस और बरबारी जारी रहेगी पुरोतर भारत में रोनाचर परदेश, पुर्वी असम, राजे और अन्दमान और निकोभार दिपसमुह के दक्षन हिसों में हलकी बारिस की उमीद है पाकि देश के उतरपस में और मदिभागों में दिन और रात के ताफमान में और भी बडोतरी हो सकती है होई तेश फरवरी से एक और सिस्टम आने की संभावना है जिसके जलते भी पहडी राजें में फरवरी के महिने में बारिस और ब्रभबारी लगातार जारी रहेगी